हाई फ्रेंट जैसा कि आप जानते हैं कि 31 मार्च फिर से आने वाला है और सारे जियों के यूजर एक वार फिर से परिसान है फिर से सोच रहे हैं कि 31 मार्च के बाद जियों में क्या फिर से 99 रुपया का रिचार्ज कराना होगा जैसा कि फ्रेंट आप जानते हैं कि 31 मार्च 2018 के पहले जितने लोगों ने भी सिम लिया था और 99 रुपया का रिचार्ज कराकर जियों की मेंबर्सिप ली थी तो फ्रेंट वहाँ पर सारे लोगों को 31 मार्च 2018 तक एकस्पाईरी दिखा जा रहा था लेकिन फ्रेंट वहें पर 31 मार्च 2018 के पहले जियो की तरफ से एक एनॉसमेंट आया कि सारे लोगों को फिरी में मेंबर्सिप दे जाएगी उसके लिए सारे लोगों को जाना होगा मैज जियो अप्लिकेशन में और वहाँ पर फिर से अपलाई कर सकते हैं फिरी रेन्यू कर लेकिन फ्रेंट आपको बता दें कि 31 मार्च 2018 के बाद यतने लोगों ने भी सिम लिया था तो फ्रेंट उसे प्राइम मेंबर्सिप उसी समय से दिखा जा रहा था अगर किसी ने अप्रील में लिया तो उसे अप्रील तक का प्राइम मेंबर दिखा जा रहा था लेकिन फ्र फिर से 31 मार्च 2019 आने वाला है तो सारे लोग आप सोच रहे हैं कि क्या उसे फिर से 99 रुपया का रिचार्ज कराना होगा या फिर से जियो उसे फिरी में एक साल की मेंबर से देगा तो फ्रेंड आपको बता दें कि जियो की तरफ से अभी तक इस तरह की कोई भी खबर नहीं कि आपको रिचार्ज कराना ही होगा या फिर नहीं कराना होगा लेकिन आपको बता दें कि यहाँ पर उम्मीद जताए जा रही है कि आपको यहाँ पर फिर से एक साल की मेंबर से फिरीगी मिल जाए और आपको 99 रुपया का रिचार्ज नहीं कराना पड़े क्योंकि फ्रें जुड़े रहें और उससे दूरी ना बनाएं और उसके कस्टमर बढ़ते रहें इसलिए फ्रेंड हो सकता है कि आपको यहां पर फिर से फिरी में एक साल की मेंबर से मिल जाए और आपको 9090 रुपया का रिचार्ज नहीं कराना हो तो फ्रेंड आपकी क्या राया है इसके बार पारी चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकोन जरूर प्रेस कर दें तो फ्रेंड मिलता हूं आपसे एक और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए